प्रेम से बोले शंकर भगवान की जय। har har mahadev. देवों का देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनमा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहना के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहना, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। आदि नहीं, आदि सुनने में शिव गुरु का अपमान होती है, पूरा सुनने में भगवान दया करते हैं, कृपा करते हैं, घर में सुख शांति मिलती है। इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। har har mahadev, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, एक गुरु भैया थे। गुरु भैया बड़े गरीब थे। वो गुरु भैया जो थे बड़ी गरीब थे, निर्धन थे, उनके पास कोई धन नहीं था। दोनों पति पत्नी किसी के खेत में काम या कोई काम करते थे तभी गुजर बसर होता था। दो वक्त का चूल्हा जल जाता था। धीरे धीरे उनका समय व्यतीत हो रहा था। गुरु भाई बहना जो गुरु भैया थे शुद्ध शाकाहारी भोजन करते थे, लेकिन गुरु भैया के जो पत्नी थी वो मांसाहारी भोजन किया करती थी। बिना मांसाहारी के एक दिन वो भोजन नहीं करती थी। उसको यही कहना था कि ये जी, जब तक हम मांसाहारी भोजन नहीं करते जब तक कल मेरा पेट नहीं भरता। इसीलिए कितनी भी कम मजदूरी करके लाते थे, लेकिन उसके लिए मांसाहारी जरूर खरीद कर लाया करते थे। धीरे धीरे समय व्यतीत हो रहा था। समय बीतते बीतते गुरु भाई बहना चार से पांच साल बीत गया। वो गुरु बहना जो थी वो गर्भवती रह गई। जब गर्भवती रह गई तो गुरु भैया और गुरु बहना दोनों आपस में बड़े खुश थे। धीरे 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 नौवां महीना बीत गया और जब नौवां महीना बीत गया गुरु भाई बहना, तो उसके नौवां महीना के बाद उसका ओद्र से एक कन्या जन्म ली। और कन्या जन्म लेने के बाद दोनों बड़े खुश हुए, लेकिन वो खुशी ज्यादा पल तक नहीं रहा। चार से छह महीने होते होते जो गुरु बहना थी उनका देहांत हो गया, यानी इस दुनिया से चल बसी, भगवान की प्यारी हो गई। अब जो गुरु भैया थे वो सोचने लगे कि मेरा एक बेटी है, मेरा पत्नी इस दुनिया से चल गई, इसको गोद में लेकर बैठेंगे तो प्रतिपाल नहीं होगा, इस बच्ची के लिए भी भोजन चाहिए, मेरे लिए भी भोजन चाहिए, इसके बीमारी का, इसके कपड़ा का, इसके प्रतिपाल कैसे करेंगे।
लोग अगल बगल वाले से पूछे, अगल बगल वाले लोग से, तो लोग कहने लगे कि अरे भाई तुम्हारा उम्र क्या हुआ है, दूसरा ब्याह कर लो। दूसरा विवाह कर लिए गुरु भैया। और जब दूसरा विवाह कर लिए तो दूसरी पत्नी आ गई। गुरु भैया अपने पत्नी से कहते हैं कि देखो जो ये मेरा बेटिया है इसके लिए ब्याह किए हैं, इसका प्रतिपाल अच्छा से करना, इसका देखभाल अच्छा से करना। सौतेली माँ आई, लाड प्यार देने लगी, अच्छे से गोद में खिलाने लगी, समय समय से उसको दूध पिलाने लगी, उसको समय समय से स्नान करवाती, तेल लगाती। धीरे धीरे चार छह महीने हुआ, एक पड़ोसन थी, तो पड़ोसन घर में प्रतिदिन जाया करती थी और देखती थी तो उसे जलन होता था। एक दिन जाकर बैठी उसके चूल्हे के पास और कहती है पड़ोसन, अरे बहन सुषमा का माँ, क्या तुम्हारे घर खाना बन गया? अरे ऐसे भी तो सुषमा का माँ तो फालतुए में बुलाते हैं, सुषमा का माँ तो है ही नहीं, सुषमा को माँ तो इस दुनिया से चल गई। अरे सुषमा के माँ तू कैसे हो सकती हो, सुषमा का सौतेली माँ कह के मुझे बुलाना चाहिए। लेकिन खैर मानना पड़ेगा, यही बेटी एक दिन तुम्हें लोटे में पानी भी नहीं देगी, तुम्हें थाल में भोजन परोस के नहीं देगी, ये तो ससुराल चली जाएगी और अपने ससुराल में जाकर बोलेगी, अरे मेरा तो सौतेली माँ थी, मुझे तो प्यार करती ही नहीं थी, मेरी माँ जो थी वो तो मुझसे दूरियां बनाकर रखती थी, फिर तू क्या करोगी, तुम्हारे हाथ में आखिर रहेगा क्या? गुरु भाई बहना, एक दिन में सुषमा की सौतेली माँ, कुछ बच्ची का नाम सुषमा था, सुषमा की सौतेली माँ उसके बात को नहीं लगाई। अब धीरे धीरे प्रतिदिन उसके घर जाती, उसके कानों में फुसफुसाती, और जब कानों में फुसफुसाती तो उसके बात में आकर इसको समय से दूध नहीं पिलाने लगी, समय से भोजन नहीं देने लगी, समय से इसका तेल नहीं लगाने लगी। अब इसका सेवा करना धीरे धीरे छोड़ दी। धीरे धीरे बच्ची वो एक से डेढ़ वर्ष की हो गई। जब भी वो गुरु भैया आते तो अपने बच्ची को दरवाजे पर बैठकर रोते देखते। वो जब मलमूत्र करती थी तो पैंट में वैसी रहता था। गुरु भैया अपने पत्नी को डांटने लगे, अरे तुमसे एक बच्ची नहीं संभरता, क्या करती हो घर में, आखिर इस बच्ची के देखभाल के लिए तो तुम्हें हम लाए हैं। बड़ा गुस्से में सुषमा की माँ बोली, गुरु भैया का पत्नी बोली, दूसरी पत्नी, तो ठीक है, क्या मुझे शौक नहीं कि मैं भी अपने बच्चे का जन्म दूं? इस बच्चे को पोसने से मुझे क्या होगा? हम इसका प्रतिपालन नहीं कर सकते हैं। ये आपकी बेटी, ये मेरा बेटी नहीं है, इसकी माँ तो मर गई, इस दुनिया से चल गई, ये अभागन है, ये कुलक्षणी है। यदि ये कुलक्षणी नहीं रहती तो क्या इसकी माँ नहीं रहती? अपने सीने से लगाकर दूध नहीं पिलाती, अपने आंचल से छुपाकर गोद में नहीं रखती? लेकिन ये अभागन मेरे कंधों पे चढ़ने के लिए आई है, मेरे कलेजे पे बैठने के लिए आई है, मेरे सर का बोझ बन गई है, हम इसके साथ नहीं रह सकते हैं। गुरु भाई बहना, आप गुरु भैया बड़े मजबूर थे, सुषमा के पिता बड़े मजबूर थे। अब तो ना ही तो पत्नी का तरफदारी कर सकते थे और ना ही तो बेटी को अपने घर से बीग सकते थे। अब क्या करते थे कि जहां काम करते थे वहां बच्ची को लेकर जाते थे। धीरे धीरे उसी तरह समय व्यतीत होने लगा। समय बीतते बीतते वो बच्ची पांच छह सात साल के हो गई। जब सात साल के हो गई तो वही पड़ोसन कहती है कि अरे तुम्हारा बेटिया सात वर्ष की हो गई, जितना बड़ा तुम्हारा बेटिया है उतना बड़ा मेरा बेटिया थी तो चूल्हा चौका करती थी, आटा गूंथती थी, सब्जी काट कर रखती थी। तुम्हारा बेटिया जो है तुम्हारे पति उसको सर पर चढ़ा कर रखे हैं, जहां काम करते हैं वहीं लेकर जाते हैं, उसके घर पर रखो, बेटी है बेटा नहीं। सौतेली माँ घर पर रखने लगी, घर का काम कराने लगी, चूल्हा चौका में लगा दी। अब पढ़ाई लिखाई तो उसका कोई जरूरत नहीं था, अब घर के कामों में वो व्यस्त हो गई। लेकिन गुरु भाई बहना, वो जो सुषमा थी वो लोग के देखती थी कि सब लोग कहाँ जाते हैं तो पीछे पीछे चल जाती थी और मंदिर में जाकर वो भजन चर्चा करने लगी, गुरु ज्ञान ले ली। सब लोग उसको मंदिर में कहने लगे कि अरे बेटिया तू बहुत छोटी हो, कैसे गुरु का ज्ञान ले सकती हो, कैसे जाप कर सकती हो? तो कहती है कि मुखवा से बोलवई गुरु भैया, पैरवा से चलवै जी, हथवा से करवै चौका चूल्हन हो राम। कि गुरु भैया दे देहु हमरा के ज्ञानन हो राम। दिल में बसा के रखबई गुरु जी के नामा हो, दिल में बसा के रखबई गुरु जी के नामा हो, दिलवा में जाप करी ले हव हो राम। सब गुरु भाई गुरु बहना कहने लगे कि अरे तू बड़ी छोटी हो, इतना छोट से कैसे कर सकती हो चर्चा, कैसे जाप कर सकती हो। तो कहती है कि देखिए मेरा जो सौतेली माँ है वो अत्याचारी है, क्या कहें, मैं तो एक अभागन हूँ, तो चाहती हूँ कि भगवान का नाम लेंगे तो हो सकता है मेरा शायद पिछले जन्म में कोई पाप किए होंगे तो पाप धुल जाएगा और मेरा सही समय आ जाएगा। इसीलिए हम भगवान का शरण में आते हैं और चर्चा हम करते हैं, जाप करना भी चाहते हैं, गुरु को नाम को अपने दिल में बसा कर रखते हैं। हम गुरु को, शिव गुरु को गुरु बनाकर उनका शिष्य बन जाना चाहते हैं। सब लोग कहने लगे कि भाई दे दीजिए इसको, जाप करेगी, अच्छा है। अब उसको गुरु ज्ञान दे दिए, तीन सूत्र के पालन करने को लिए उसे बता दिए। अब वो लड़की जो सुषमा थी वो अपना घर आती थी, किसी को नहीं बताती थी, अपने माँ को भी नहीं बताती थी। उसके माँ जो सौतेली थी गाय गोरू चराने भेज देती थी, गोबर इकट्ठा करने को लिए भेज देती थी, और वो लड़की उधर ही से उधर ही चर्चा में चल जाती थी। धीरे धीरे समय बीत रहा था, वो बारह चौदह साल के हो गई, शादी का योग हो गई, तो सब उसको सौतेली माँ को कहने लगे कि अरे तुम्हारा बेटी अब बड़ा हो गई, उसको शादी कर दो, शादी कर दो, नहीं शादी करेगी तो वो गलत रास्ता चुन लेगी, गाय गोरू चराती है और गोबर गोईठा करती है, इसीलिए उसको शादी कर दो। गुरु भाई बहना सुषमा को पिता जो थे काम करके आए तो सुषमा की सौतेली माँ कहती है कि ये जी देखिए ना, गली का लोग हमको चलने नहीं देते हैं, सब लोग कहते हैं कि आपका बेटिया बड़ी हो गई है, ब्याह कर दीजिए, तो क्या अपना बेटिया को ब्याह कर देंगे आप? सुषमा के पिता बोले कि हाँ कर देंगे। तो ये जी तिलक दहेज कहाँ से आएगा, वो बड़ी हो गई, मेरा भी दो तीन बच्चा है, तो तिलक दहेज कहाँ से आएगा? देखिए एक आगो पचास साठ के साल के बूढ़ा रहेगा तो उससे ब्याह कर दीजिएगा। बोले कि ठीक है देखेंगे। गुरु भाई बहना कई दिन वो ढूंढे बर, लेकिन वैसा बर नहीं मिला। चारों कोना से घूर के आए तो कहते हैं अपना पत्नी से कि अरे हम चारों कोना तो घूर लिए, लेकिन वैसा बर नहीं मिला, अब इसका योग ही बर इसको ढूंढना पड़ेगा। तो कहती है सौतेली माँ की जी आपको क्या पता है, योग बर ढूंढेंगे तो इसको कौन रखेगा, आपको क्या पता है, ये जानते हैं मंदिर जाती है, चर्चा करती है, भुनभुनाती है, तो लोग पता नहीं क्या इसके बारे में कहेगा। नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा। बोले कि नहीं हम ऐसा नहीं करेंगे, इसका जोड़ीदार वर से करेंगे, गरीब घर के लड़का से कर देंगे लेकिन जोड़ीदार से करेंगे। गुरु भाई बहना जो सुषमा के पिता थे वो वर ढूंढने फिर से गए। चलते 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 एक किसान के घर में गए। किसान के एक ही बेटा था, बड़ा आवारा था, बड़ा पियक्कड़ था, नशे में बाउर रहता था, नशे में वो हमेशा पागल रहता था। सुषमा के पिता गए उसके घर रिश्ता लेकर। वो जब रिश्ता के बारे में लड़के के पिता सुने तो बड़े खुश हो गए और सोच लिए कि चलो मेरा बेटा का भी ब्याह हो जाएगा। वो अपने बेटे के बारे में कुछ भी नहीं बताए और ब्याह के लिए रिश्ता तय कर लिए, एक पैसा तिलक नहीं मांगे। सुषमा के पिता बड़े प्रसन्न हो गए, खुश हो गए कि चलो मेरा बेटा का, मेरा बेटी का ब्याह एकदम फ्री फ्री हो रहा है। गुरु भाई बहना घर आए, सुषमा के पिता अपने पत्नी से बोले कि योग वर भी मिल गया और तिलक को एक पैसा नहीं है और घर वर अच्छा है, शादी बिटिया को कर दे रहे हैं। गुरु भाई बहना शादी हो के सुषमा अपना ससुराल गई। जिस दिन ससुराल गई गुरु भाई बहना, उसी दिन सास और ससुर अलग कर दिए। उसी दिन सास और ससुर अलग कर दिए कि अरे ये अलग रहेगा, इसको तो खावा खर्ची हमसे चलवे नहीं करता है, तो इसका पत्नी का हम कहाँ से चलाएंगे, हमसे पार नहीं लगेगा, ये रोज शराबे पीता है, गंजे भांग पीता है, तो हम इसको साथ में नहीं रखेंगे। गुरु भाई बहना अब तो सुषमा थर थर कांपने लगी, रोने लगी। रोते रोते रात में सो गई। ये जो पियकवा था गुरु भाई बहना, जो दो दो चार रुपया था पैकेट में, जाके शराब पी के आके पड़ गया और सो गया। अपना पत्नी से हाल समाचार भी नहीं पूछा कि हाँ तुम कैसी हो और खाना खाई कि नहीं खाई। सवेरा हुआ तो सुषमा सोची कि हे भगवान, हम तो भूखी रह लेंगे, लेकिन आखिर पति परमेश्वर होते हैं, इन्हें भोजन बना के देना तो मेरा धर्म है। खोइछा के चावल जो था, चावल बना के और अपने पति को भोजन करवा दी।
पति को भोजन करवा के गुरु भाई बहना और उसके बाद बेचारी चुपचाप बैठ गई। पियकवा जो था चला गया काम करने को लिए। काम करके और शाम में आया तो पूरा पी के फलाड में आया। फलाड में आया, बेचारी भूखी थी। जो सुषमा के सास थी वो बोली कि अरे तू तो पी के प्रतिदिन की तरह आज भी आया है, तुम्हारा पत्नी क्या खाएगी? ये तो कल भी भूखी थी, आज भी भूखी है, तो इसके लिए कुछ लाना चाहिए तुम्हें। पैकेट से दो चार रुपया जो था फेंक दिया माँ के पर कि माँ इसको लाकर कुछ अनाज दे दो, ये खा लेगी बनाकर। उसके सास रुपये लेकर दुकान जाकर उसके लिए आटा ले आई, कुछ सब्जियां ले आई, बेचारी सुषमा बना के खा ली। अब गुरु भाई बहना धीरे धीरे गुजर बसर होने लगा। धीरे ये प्रतिदिन क्या करती थी, उसके पति पी के आते थे, कुछ रुपया उसके पैकेट में बचा हुआ रहता था, ये निकाल के धर देती थी और निकाल के धर के थोड़ी थोड़ी पैसे जमा करती थी। कुछ से अन्न ले आती थी, कुछ से तेल मसाला करती थी, कुछ रुपये जमा करने लगी। धीरे धीरे दो महीने तीन महीने बीता तो एक शंकर भगवान के तस्वीर ले आई और तस्वीर पर पूजा करने लगी। ये चर्चा तो प्रतिदिन करती करती थी। धीरे धीरे एक संतान हुआ। एक साल जब बीता तो एक संतान भी हो गया। सुषमा के पति का शराबी हालत नहीं छूटा, नशे का हालत नहीं छूटा। सुषमा बड़ी दुखी रहती थी। एक दिन का बात है कि गांव में गुरु भाई बहना मंदिर में चर्चा हो रहा था और चर्चा हो रहा था तो अपना पति से कहती है कि ये जी, मेरा बच्चा जब पेट में था तो हम बड़ी डरते थे, हमको लगता था कि हे भगवान मेरे पति पियाक है। अपना पति को भी नहीं बताई थी कि हम चर्चा करते हैं, भगवान का गुरु ज्ञान ले रखे हैं, हम अपने भगवान महादेव का गुरु बना लिए हैं, हम मैं उनका शिष्य हूं। वो नहीं बताई थी अपने सास से, अपने जेठ से, जेठानी से, पति से, किसी से नहीं बताई थी। सिर्फ अपने भगवान को मन में बसा के रखी थी। अपना पति से बोली कि ये जी हम चर्चा रखें, चर्चा में जाएंगे जी, मंदिर जाएंगे। उसका पति बोले कि अरे चर्चा में जाने से क्या होगा, चर्चा में मत जाओ, और नहीं तो देखो ये तेगा तुम्हारा सर से धज अलग कर देंगे, तुमको हम जीने नहीं देंगे, चर्चा में तुम्हें जाने नहीं देंगे।
गुरु भाई बहना धीरा के उसके पति चले गए काम करने। जब काम करने गए तो बेचारी सुषमा जो थी वो बच्चे का गोद में लेकर, बादाम और मिश्री लेकर, भांग धतूरा लेकर, बेल का पत्री लेकर वो मंदिर में चर्चा में चल गई। चर्चा में चल गई और जाके वहां गाने लगी। सब लोग कहने लगे कि अरे गुरु बहन, आप कभी नहीं चर्चा में आते थे, चलिए आज आए हैं, चले ये अच्छा है। जब बैठी तो वहां गाती है गुरु भाई बहना कि केता दुखवा देला तो शिवा गुरु हो, दुखवा सहलो न जाहे। केता दुखवा देला तो शिवा गुरु हो, दुखवा सहलो न जाहे। लिहली जलमिया तव माता मरी गईले, लिहली जलमिया तव माता मरी गईले, पिता कैले दोसर विवाहवा हो, दुखवा सहलो न जाहे। पिता कैले दोसर विवाहवा हो, दुखवा सहलो न जाहे। माई मोर आई गैले हकावा जताई लीले, माई मोर आई गैले हकावा जताई लीले, हमारा के नौकरानिया बना बले हो, दुखवा सहलो न जाहे। हमारा के नौकरानिया बना बले हो, दुखवा सहलो न जाहे। गौआ चारा बाबाले हो, गोबर चूना बाबाले, गौआ चारा बाबाले हो, गोबर चूना बाबाले, आओ न घास गढ़ बाबाले हो, दुखवा सहलो न जाहे। औरो में घास कटवा वाले हो, दुखवा सहलो न जाहे। गुरु भाई बहना भगवान से कहती, अपना बीती हुई बारे में भगवान से बताने लगी। सब गुरु भाई बहना के आंख से आंसू गिरने लगी। सब गुरु भैया बहना सब रोने लगे। सबके आंखों से आंसू गिरने लगा जैसे मोती का लार हो। सब के आंख में पानी भर रहा है। सब कह रहे हैं गुरु बहना आपके साथ इतना दुख हुआ। कहती है कि अभी तो बाकी है, अभी तो मेरा दुख भगवान सुनवे नहीं किए हैं मेरा पुकार, अभी तो मेरे पास और कुछ है, मेरे जो दुख है भगवान कब हरते हैं। गुरु भाई बहना अपना दुख सबको बताएं कि देखिए मेरे जो ब्याह हुआ तो मेरे पति भी शराबी हैं, आप लोग भी जानते हैं, लेकिन क्या करें, आज हम चर्चा में तो आ गए हैं लेकिन पति से चुपे चोरी आए हैं। मेरे पति देव जब ड्यूटी करके आएंगे तो हम उनसे नहीं बताएंगे, कोई नहीं बताइएगा। गुरु भाई बहना सब जब ऐसा सब सुषमा ऐसा बोली सबसे, तो सब लोग बोले भाई किसी को कोई भी नहीं बताना इसके पति से। चर्चा संपन्न हुआ गुरु भाई बहना, और चर्चा संपन्न करके सुषमा जल्दी जल्दी अपना घर गई। घर गई, घर जाते ही देख घर के दरवाजा खोलकर अंदर गई और उसके पति जो हैं आ गए मतवाला बनके। जब मतवाला बनके आ गए तो बेचारी देख के थर थर कांप रही है कि काज नहीं हमको पति हमको देख लिए चर्चा में क्या। अपने पति के सामने हाथ जोड़कर कहती है कि देखिए क्षमा कर दीजिएगा, आप लगता है ज्यादा आज नशे में बाउर हैं। उसके पति कहते हैं नहीं नहीं, देखो साग सब्जी लाए हैं, जरा अच्छे से प्रेम से बनाना, तीखा बनाना अच्छा लगेगा। सुषमा डर के मारे चुप थी, भोजन बनाई, उसके पति खा लिए। अब क्या होता है गुरु भाई बहना कि हर सोमवार को गुरु बहना इसके घर आने लगे और कहने लगे कि ये गुरु बहना आप जो गाते हैं आपका गला में तो लगता है सरस्वती माता का वास है, इसलिए आप जब चर्च नहीं जाइएगा मंदिर में तो चर्चा हम लोग नहीं करेंगे, आपको मंदिर चलना होगा और चर्चा में आपको शामिल होना होगा। अब तो सुषमा हर सोमवार को जाने लगी, लेकिन एक दिन का बात है गुरु भाई बहना कि उसके जो पति थे, पति डिप्टी गए और डिप्टी में आधी बेला किए और आधी बेला में चल आए। चल आए तो देखते हैं कि पत्नी घर पे नहीं है, पत्नी घर पे नहीं है। चारों तरफ खोजे, अगल बगल में पूछे तो लोग कहने लगे कि भाई हम नहीं देखे हैं, नहीं देखे हैं। अब इधर उधर खोजते खोजते सोचते हैं कि लगता है मैके भाग गई, कहाँ भाग गई। गुरु भाई बहना जो उसकी माँ थी सुषमा के सास, वो कहती है कि बेटा तुम्हारा पत्नी जो है पता नहीं क्या जानती है, तुम नहीं रहते हो तो हाथ जोड़ के बैठ जाती है और पता नहीं क्या बकती है क्या जपती है, एगो फोटो रख लेती है और फोटिया फोटुआ पर अक्षत फूल चढ़ाती है, प्रसादी चढ़ाती है, क्या करती है हमें नहीं पता। हर सोमवार के वो कहीं जाती है, लगता है शंकर भगवान के मंदिर में जाती है। सुषमा के पति आओ नहीं ताव देखे, एक डंटा हाथ में ले लिए और एक डंटा हाथ में लेकर अपने पत्नी को मंदिर में लाने चले गए।
गुरु भाई बहना जब पत्नी को मंदिर में लाने चले गए तो सुषमा जो है देखकर मंदिर में कह रही है अपने सब गुरु भैया से, गुरु बहना से कि देखिए मेरे पति बौराहा हैं, आ रहे हैं डंडा लेकर, आ रहे हैं डंडा लेकर, आज मुझे मारेंगे, आज जरूर मारेंगे, देखिए रोज हमको मारते हैं, आज भी मारेंगे। जब सुषमा के पति मंदिर के पास गए तो थरथराती हुई सुषमा डर से बोली कि आज आप बड़ा जल्दी आ गए। सुषमा के पति कहते हैं कि हाँ, हम तुम्हारा चोरी जानने के लिए आज जल्दी से आ गए, मंदिर में क्यों आती हो? सुषमा डटकर बोली, देखिए आप नशे में बाउर प्रतिदिन रहते हैं, आपको हम मना कभी किए नहीं किए ना, आप प्रतिदिन मांसाहारी भोजन करते हैं, क्या हम आपको कभी मना किए? नहीं किए ना। हमको मर्जी, हम आएंगे चर्चा में, आप मुझे चर्चा में आने से नहीं रोक सकते हैं, आप कैसे रोक लेंगे वो देख लेंगे। सुषमा के पति जो थे सबके सामने बड़े प्यार से बोले, कोई बात नहीं, चर्चा में आई हो, हम मना नहीं कर रहे हैं, बस मुझसे एक बार बतला देती। सब लोग गुरु भैया गुरु बहना जो थे कहने लगे कि ये गुरु भाई आप भी बैठ जाइए चर्चा में। सुषमा के पति वहां पर बैठ गए चर्चा में, और चर्चा में बैठकर और वो भी चर्चा भजन सुनने लगे। धीरे धीरे समय बीता, चर्चा संपन्न हुआ, और चर्चा जब संपन्न हो गया तो सब प्रसादी लिए, वहां पर सुषमा के पति भी प्रसादी लिए। अब सुषमा के पति जो थे अपने बच्चे का गोद में लिए और वहां से चल दिए। सबको ही चल दिए अपना घर आने पर। अब इंतजार, सुषमा के पति कुछ नहीं बोलने लगे अपना पति से, धीरे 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 इंतजार करने लगे कि कब सोमवार आता है। गुरु भाई बहना सोमवार के दिन सुबह सुबह वो बाजार चले गए, बाजार चले गए और ठीक ग्यारह बजे, ग्यारह बजे चर्चा में हो जाती थी, ग्यारह बजे से आधा घंटा पहले छोटी छोटी मछली लाकर धर दिए और कहने लगे कि अरे मेरा प्यारी पत्नी, जरा इसको जल्दी से बना दो, इसको जल्दी से बना दो, हम आज इसके साथ भोजन करेंगे। अब तो सुषमा का हवास गुम हो गया, हक्के बक्के बंद हो गया। वो सोचती कि आज भगवान भोलेनाथ इतना बड़ा जाचना कैसे ले सकते हैं एक भक्त से? इतना बड़ा आप कैसे परीक्षा ले सकते हैं? एक तो जब हम जन्म लिए तो मेरे माँ मर गई, दूसरा में मेरे पिता दूसरा विवाह कर ली तो सौतेली माँ भी मुझे नहीं समझती थी, तीसरा में मेरे पति जो है इतना बड़ा शराबी निकले, चौथा में इतना बड़ा परीक्षा मुझसे लेवा रहे ले रहे हैं। कोई बात नहीं भगवान, चर्चा में भी जाएंगे और पति का आज्ञा का भी पालन करेंगे, कोई बात नहीं, आपका अटल परीक्षा को हम दे के ही रहेंगे। अब बेचारी मछली धो रही है और नमः शिवाय नमः शिवाय बोल रही है। गुरु भाई बहना मछली में तेल मसाला लगा रही है और नमः शिवाय नमः शिवाय बोल रही है। मछली भूंज रही है और नमः शिवाय नमः शिवाय बोल रही है। गुरु भाई बहना थोड़ी सी मछली डालती तो लगता कि इतना सारा पड़ गया ताई में। अब एक एक घानी निकालती तो लगता कि तीन घानी निकल गया। उसका मछली जल्दी जल्दी भूंजा गया। मछली जल्दी जल्दी भूंज के और ढक दी, और ढक के और अपना पति से बोली कि देखिए हम मछली बना दिए हैं, अब जो है मेरा गुरु बहन सब आएंगे, उनके साथ हम जा रहे हैं चर्चा में। उसके पति कहते हैं कि मुझे परस के भोजन करा दो तभी जाना, जब तक हम भोजन नहीं करेंगे तब तक तुम नहीं जाना। अब बेचारी सुषमा सोचती है कि हे भगवान, आज मेरा अग्नि परीक्षा इतना बड़ा भगवान ले रहे हैं, कैसे दे सकते हैं। अपना पति से बोली कि ठीक है स्वामीनाथ, आप जय में लीजिए। गुरु भाई बहना सुषमा के पति जब भोजन करने को लिए बैठे तो बेचारी भोजन परोस के देकर बेना डोला के अपना पति को भोजन करा दी, भोजन करा दी। उसके बाद अब कहती है कि तो अब जा रहे हैं तो ठीक है, मुझे नहाने को लिए दो बाल्टी पानी भर दो। अब सुषमा दो बाल्टी पानी भी भर दी, खुद का नहा के चूड़ी उड़ी बदल के बाल झाड़ के और उसके बाद चर्चा में गई। चर्चा में गई गुरु भाई बहना, चर्चा शुरू हो गया। कौची का तो हाक दा, हाक दा। गुरु भाई बहना, अब क्या होता है कि वो जो सुषमा झटपट चल गई चर्चा में, इसके पति सो गए और सो जाने के बाद अब नींद खुला तो उसके पति अकबक में खोजने लगे कि मेरा पत्नी लगता है बच्चे को लेकर चल गई चर्चा में। एक डंडा उठाए और डंडा उठाकर और चल गई जहां सुषमा चर्चा में, वही उसके पति भी पहुंच गए। और जब पति पहुंच गए गुरु भाई बहना, तो सब लोग कहने लगे कि लीजिए गुरु भैया भी आ गए चर्चा में, बैठिए गुरु भैया चर्चा में। तो कहते हैं कि हम चर्चा सुनने नहीं आए हैं, हम अपना पत्नी को ले जाने आए हैं। पत्नी को बाल खींच के और कहते हैं चर्चा में से चलो। सुषमा बोली कि केता दुखवा सही हम शिव गुरु हो, दुखवा सहलो न जाहे। केता दुखवा सही हम शिव गुरु हो, दुखवा सहलो न जाहे। जेही दिन से बनले शिव गुरु तो हर शिष्या, जेही दिन से बनले शिव गुरु तो हर शिष्या। अरे नाही माने हमारो के माना हो, बिना कर ले भजनमा। अरे नाही माने हमारो के माना हो, बिना कर ले भजनमा। हमारो के बात शिव गुरु सुनिया मन चित लगाइए। अजय अरे जावा स्वामी हमारा के मारा तन हो, गुरु तेज देवो परानमा। जावा स्वामी हमारा के मारा तन हो, गुरु तेज देवो परानमा। तेज देवो परनमा गुरु नायवो शरणमा। तेज देवो परनमा गुरु ना मनवो कहानामा। अरे ना जपवो तोहरो के नामा हो, गुरु तेज देवो परन। भगवान से कहती कि हे भगवान, आज यदि मेरे पति एक डंडा भी मार दिए तो अपना प्राण त्याग देंगे, अपना प्राण त्याग देंगे, नहीं रहेंगे इस धरती पर, किसी का बात नहीं मानेंगे। गुरु भाई बहना महादेव इतना निर्दयी कि अपने भक्त के बचाने खड़ी नहीं हुए। देखिए गुरु भाई बहना, भक्त कितना विश्वास से महादेव के सामने खड़ा होती है, लेकिन महादेव खड़ी नहीं हुए। आगे आगे देखिए क्या होता है। उसको जो पति थे बाल खींच खींच के उसको मारने लगे, डंडा से मारने लगे, धरती पर जमीन पर लौटने लगी और लौट के अपना प्राण त्याग दी। जैसे लग रहा था कि फूल के हार है उसके प्राण, वो अपना दम तोड़ दी। और जब दम तोड़ दी तो सारा लोग उसके पति को थू थू करने लगे कि अरे तुम्हारा जो पत्नी है वो मर गई, कितना निर्दयी है। अपना पत्नी को गोद में लेकर हिलोरने लगा, मुंह निरेखने लगा, हाथ पांव छूने लगा, दबाने लगा। और उसका पति कहता है कि अरे प्यारी, हम तो प्रतिदिन की तरह आज भी हम बस वही कर रहे थे, प्रतिदिन तुमको मारते थे, तो आज हम तुम्हें नहीं मारे थे तो मंदिर में मारने चला है, इसीलिए क्यों तुम मुझे छोड़कर चली गई। तो गुरु भाई बहना, उसका आत्मा आवाज निकल रहा है, आत्मा से अंदर से आत्मा उसको बोल रहा है कि हम बनली शिव गुरु के शिष्या हो, दुखवा सहलो न जाहे, ढोलवा बजा है सामी निकालैया जवा, अरे मोर दुखवा सहलो न जाहे हो, हम के करा सुनाइयो, गोदी के बालकवा के दुख मातु दीहा, मातु लैहा हमारो सवतिया हो, दुखवा सहलो न जाए। अपना पति से उसका आत्मा कर रहा है कि ये देखिए, हम तो अपना प्राण त्याग दिए, ढोल बजाता है जैसे मेरा शरीर को बजाते रह गए, क्या मेरा आवाज मैंने खोजते थे कि इसका शरीर में से आवाज निकले तो अपना प्राण हम त्याग दिए, लेकिन देखिए मेरा एक बच्चा जो है तो ब्याह करके मत लाइएगा, सवत मेरा, उस बच्चा पे आपको जीवन बिताना होगा। गुरु भाई बहना, उसका जो पति थे, पति बिल्कुल बाउल पागल हो गए, महादेव के भरी अखबारी धर लिए और भरी अखबारी धर के और अपना माथा पीटना शुरू कर दिए। ये महादेव, जब तक हमको पत्नी नहीं बचेगी, नहीं बोलेगी, तो हम अपना प्राण त्याग देंगे, हमको पत्नी का प्राण वापस चाहिए। और मंदिर में प्रतिदिन अगर जो जीवित भी रह गए तो डलवा से ला के इसको में मल मूत्र भर देंगे। भगवान महादेव ये चीज भी सहने के लिए तैयार हो जाइए, कुत्ता से चटवाएंगे, कोई मंदिर नहीं रहने देंगे, तोड़वा देंगे। शंकर भगवान जो हैं पार्वती के सामने थरथराहट उनका आ गया शरीर में।
कि पूजना से सब डरता है, पूजना से कोई नहीं डरता है, मुतना से सब डरता है। सच में मेरा मंदिर में ही मुत देगा। पूजा करने वाला की कितना दुख दे देंगे लेकिन फिर भी वो पूजा करेगा, लेकिन जो पूजा नहीं करता है वो कह के रहता है, पूरा आता है। इसीलिए इसका वचन तो पूरा करना पड़ेगा। अब क्या करे पार्वती? पार्वती कहते हैं कि उसका पत्नी दम तोड़ दी है, उसका पत्नी दम तोड़ दी है, आपको अब उसका पत्नी को प्राण लौटाना पड़ेगा आपको। यदि नहीं लौटाइएगा तो देखिए अपना माथा का रक्त गिरा लिया आपके शिवलिंग पर, पूरा उसको माथा तो फट गया, पटकते पटकते आपका शिवलिंग पूरा रक्त से रंगा हुआ है। अब शंकर भगवान क्या करते हैं, सुषमा को प्राण वापस दे दिए। जब सुषमा जीवित हो गई, गुरु भाई बहना उठकर बैठ गई, सब गुरु भैया सब गुरु बहना वहीं पर थे। सुषमा उठकर बैठ गई, सब लोग कहने लगे कि ये गुरु भैया आपकी पत्नी उठ के बैठ गई। सुषमा कहती है कि अरे मेरे बाबू का पापा कहाँ गए। झट से सुषमा के पति अपने पत्नी को अखबारी में ले लिए, यानी सुषमा को अखबारी में ले लिए, अपने गले से लगा लिए। गले से लगाकर कहते हैं कि तू मेरा सती पत्नी थी, कोई अधर्मी नहीं थे, अधर्मी तो हम थे, पापी तो हम थे कि तुम्हारा कदर नहीं कर पाए, तुम्हारा बातों को भावनाओं को हम समझ नहीं पाए। इसलिए आज से जो भी गलत काम करते थे हम सब कुछ त्याग करते हैं और मन चित लगा के मेहनत करके तुम्हारे पास दो पैसा लाएंगे और कभी भी हम गलत चीज में हाथ नहीं लगाएंगे। और हम भी इसी मंदिर में आज गुरु ज्ञान लेना चाहते हैं, गुरु भैया गुरु बहना सब कोई बोले ठीक है गुरु भैया आप ज्ञान ले लीजिए। सब मिलकर वहां उनके नाम दर्ज किए, सुषमा के पति का नाम दर्ज किए। सुषमा के पति गुरु ज्ञान लिए तीन सूत्र के पालन करने लगे। अब सुषमा के पति जो थे बिल्कुल नशा मुक्त हो गए, कोई नशा नहीं करने लगे, सुषमा के से बड़े प्यार करने लगे। अब सुषमा के अपने आंखों के पलकों पर बिठा के रखने लगे, सबसे बड़े कह, उनके बड़ाई करने लगे कि मेरा पत्नी है एक सती नारी है, मेरा पत्नी जो कहती है वही करती है। मैं सबके सामने उसको हाथ से मार दिया और मेरा पत्नी प्राण त्याग दी थी, इसलिए मेरा पत्नी जो है सती सावित्री है, मेरा पत्नी बहुत अच्छी है। सब लोग उसके नाम का गुणगान गाने लगे। गुरु भाई बहना अब तो उसके पास धन का कोई कमी नहीं, एक रुपया कमाते थे लेकिन लगता था कि जैसे दस रुपया कमा कर लाए हैं। उनके घर में दिन दोगुना रात चौगुना आमदनी होने लगा। भगवान जितना दिन परीक्षा लेना था ले लिए, लेकिन उस दिन से भगवान उसके घर में अन्न धन की बढ़ोतरी देने लगे। अब तो लक्ष्मी माता उनके घर में चारों कोन बैठ गए, घर में भंडार भर गया। अब कोई प्रकार के कोई दुख नहीं। धीरे धीरे समय बीतते बीतते अब तो सबकी तरह वो भी धनवान हो गई सुषमा। अब कई वर्ष उसके मैके गए हुए हो गया था। उसके मैके से उसके सौतेले भाई आए, उसके पिता आए, देखकर उन लोग चकित हो गए, मेरे बहन के घर में इतना धन कहाँ से आ गया। अपने माता से जाकर बोला, माँ, जिस बिटिया को एक निकम्मे व्यक्ति से ब्याह कर दी थी, उस बिटिया का घर तो महल झलक रहा है, एक महारानी की तरह रहती है। वो अपने पति से कहती है कि आप तो बोले थे कि मैं उसका ब्याह एक निर्धन घर में किया हूं और शराबी से किया हूं, तो मेरा बेटा ने क्या कह रहा है, क्या ये सच है? सुषमा के पिता जो थे कहने लगे, भाग्य किसी को कोई नहीं बांटता है, धन का बंटवारा तो संसार करता है, लेकिन भाग का बंटवारा कोई नहीं करता है। उसका भाग में जो था वो हो गया और भगवान भोलेनाथ के ना कृपा से उसका सब कुछ पूरा किए महादेव। इसीलिए उसको धन देखकर मत जलो। जो सौतेली माँ थी, जीवन में दोबारा कभी सुषमा को वापस अपने घर में नहीं लाई, कदम रखने को नहीं दी। सुषमा अपना ससुराल में सुखी जीवन बिताई और खुशी जीवन बिताई, अपने बच्चे के साथ, अपने पति के साथ, सब गुरु भैया के साथ, सब गुरु बहना के साथ। तो गुरु भाई बहना देखिए, समय से पहले भाग्य से ज्यादा कुछ नहीं होता है, लेकिन सबसे बड़ा मेहनत है। जब लगन से, भावना से मेहनत करेंगे तो सब कुछ होगा। भोजन थाल में परोस दिया है कोई भी लाकर, लेकिन मुझे हाथ से उसे मिलाकर खुद को मुंह में डालना पड़ेगा, तभी पेट में जाएगा, तभी भूख मिटेगा। उसी तरह कोई काम के लिए लगन से मुझे करना होगा, तभी कुछ हो सकता है, ऐसे नहीं। क्योंकि किसी काम के लिए भगवान तो आकर नहीं करेंगे, मुझे खुद करना होगा। बस भगवान के भरोसे कोई काम पूरा कर लेना है और भगवान पूरा करवा देंगे। तो प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की जय। har har mahadev, घर घर महादेव।